अस्सलाम वालेकुम रोटी नामा सबक हम पढ़ रहे थे तो उसमें अल्फाज माने थोड़े से पीछे दिए गए जो हम कर चुके। यहाँ थोड़े अल्फाज है, उसके माने देखिए। फ़तीर के माने हैं ताज़ा आटे की रोटी। अज़ल माने इब्तिदा, शीर के माने दूध, ख़मीर के माने गूंधे हुए आटे की रोटी। ज़ैल की इबारत पढ़िए, इससे मुताल्लिक़ बंद को लिखिए, यानी ये इबारत पढ़ना है और इससे मुताल्लिक़ जो हमें अशार रोटी नामा में मिले हैं, वो अशार को यहाँ पर लिखना है। रोटी से हमारा ताल्लुक़ जब से दुनिया बनी है, तभी से है। रूखी सोखी रोटी भी हमारे लिए शहद के मानिंद है। रोटी कैसी भी हो, रोटी ही होती है, चाहे वो पतली हो या मोटी, गेहूँ की हो या जवार, हमको रोटी खुश करती है। तो इसके मुतालिक अशार किताब में दिए गए, रोटी का अब अज़ल से है हमारा तो है ख़मीर, रूखी भी रोटी हक़ में हमारे है शहद शीर। या पतली होए मोटी, ख़मीरी हो या फ़तीर, गेहूँ जवार बाजरा जैसी हो नज़ीर। यहाँ पर दिया गया, आदमी भूखा हो तो वो किसी भी खुशी में शामिल होना पसंद नहीं करता। इतना ही नहीं, आदमी अल्लाह को याद करना भी भूल जाता है। तो इससे मुतालिक अशार हैं किताब में। रोटी न पेट में हो तो फिर कुछ जतन न हो, मेले की सैर, मेले की सैर ख्वाहिश बाग़ो चमन न हो, भूखे गरीब दिल की खुदा से लगन न हो, सच है कहा किसी ने भूखे भजन न हो। उसके बाद दिया गया, किसी ने भूखे फ़कीर से पूछा कि अल्लाह ने चाँद और सूरज क्यों पैदा किए हैं? फ़कीर ने कहा, बाबा खुदा तुझको खैर दे, हमको तो सारी दुनिया ही रोटी नज़र आती है। तो इससे मुतालिक शेर किताब में दिया गया। पूछा किसी ने ये किसी कामिल फ़कीर से, ये महर व माह हक ने बनाए है काहे के? वो सुन के बोला, बाबा खुदा तुझको खैर दे, हम तो न चाँद समझे न सूरज है जानते। उसके बाद है, रोटी हमारे हक़ में शहद व शीर शीर और शहद चाहे वो रोटी पतली हो या मोटी, बाजरा की हो या जवार की। तो इससे मुतालिक अशार दिए गए। रोटी का अब अज़ल से है हमारा तो है ख़मीर, रूखी भी रोटी हक़ में हमारे है शहद शीर। या पतली पतली होए मोटी, ख़मीरी हो या फ़तीर, गेहूँ जवार बाजरा की जैसी हो नज़ीर।